आज मैं आप से बात कर रहा हूँ तो मुझे 14 साल पहले देश पर हुए सबसे बड़े आतंग की हमले की तश्विरे भी याद आ रही है मुंबई पर पाकिस्तान से आये जिन आतंग वादियों ने हमला किया था वो इस समय भी चल रहा था कल देश और दुनिया ने 26 नमेंबर आतंग की हमले के शहीदों को सरदाजली दिये साथ क्यों मुंबई में जो हुआ वो आतंग की पराकाश्टा थी लेकिन हमारा गुजरात भी लंबे समय तक आतंग के निशाने पर रहा है सूरत हो अम्दाबाद हो इन शहरों में सीरियल बम धमाकों में बहुत से गुजरात के मेरे भाई बहन मारे गए थे कुछ महिने पहले अम्दाबाद कोट ने इन गुनेगारों को गंबीर सजा दी है गुजरात चाहता था कि आतंग का ये खेल खत्म होना चाहिए भाजपा सरकार है यहां गुजरात में आतंग के स्लीपर स्लेल पर बड़ी बारी किसे कारवाई की यहां हम गुजरात में आतंग्यों को पकरते थे उन पर कारवाई करते थे लेकिन साथ्यों कोई भूल नहीं सकता कि कैसे तब दिल्ली में बैठी कांग्रेट सरकार आतंग्यों को छुडाने में अपनी पूरी तांकट लगा देती थी हम कहते रहें कि आतंग को टार्गेट करो लेकिन कॉंग्रेस की सरकार आतंग को नहीं मोधी को टार्गेट करने में लगी रही परणाम यह हुआ कि आतंग्यों के होसले बढ़ते गए देश के हर बड़े शहर में आतंग बाद सीर चड़ कर बोलने लगा आप याद करिए दिल्ली में जब बाटला हाउस एंकांटर हुआ तो कॉंग्रेस के नेता आतंग्यों के समर्थन में रोने लगे रोने कॉंग्रेस आतंगबाद को भी बोट बेंक की नजर से देखती है तुष्टी करण की द्रश्टी से देखती है और सिरफ कॉंग्रेस ही नहीं है अब तो ऐसी भाती-भाती के दल पैदा हुए है ये दल भी शॉर्ट कट की राजनीती में यकीन करते है उनको तो सत्ता की भुख भी जरा तेज है वो बोट मेंक की राजनीती करने पर उतारू है एपीजमेंट तुष्टी करण के पुलिटिक्स में इंट्रेस्टेड है कुछ लोगों को बुरा न लग जाएं अपनी वोट मेंको दिक्कत न हो जाएं इसलिए भैंकर से भैंकर आतंकी घटना के बावजुद भी ये तुष्टी करण की राजनीती करने वाले सारे दल उनके मुह पे ताला लग जाता है चुपी साथ लेते हैं इतना ही नहीं जब कौट के अंदर मामले चलते हैं तो पिछले दरवाजे से उनी से मिले हुए लोग आतंगवादियों की पे रित्मी करने के लिए कौट के दरवाजे तक पहुंचाते हैं भायो भनो ऐसे दलों से गुजरात को देश को बहुत सतर्क रहने की जरूत हैं साथियों 2014 में आपके एक बोट ने आपके बोट की ताकत देखिए आपके एक बोट ने आतंगवाद को कुछलने में हमारी बहुत मदद की है भारत के शहरों में तो छोड़िये अब सीमा पर भी आतंग फेलाने से पहले आतंग्यों की आकाओं को सो बार सोचना पड़ता है अब भारत आतंग्यों के घर में गुश कर उन्हें खत्म करता है लेकिन कॉंग्रेस हो या वोट बैंक के भूखे कुछ दल ये लोग सर्जिकल स्ट्राइक पर भी सवाल उठाते हैं हमारी सेनाओं के सामर्थ पर भी सवाल उठाते हैं भाई और भेनों दुनिया में हम देख रहे हैं कि जिस भी देश ने आतंग बात को हलके में लिया वो आतंग के चंगूल में फस गया आतंग की विचारदारा गई नहीं है कॉंग्रेस की राजनिती भी नहीं बढ़ली है और कॉंग्रेस के शिकर के छोटे छोटे नहीं नहीं दल भी बोट बैंक की राजनिती के तंदर उलज गए है बोर्ट बेंग की राजनिती जब तक रहेगी तब तक आतंग का खत्रा बना रहेगा ये बाजपा की डबल एंजिन सरकार है जो आतंग पर लगाम लगाने के लिए लगातार काम कर रही है हमें गुजरात को आतंग के खेल खेलने वालों से हमेशा हमेशा बचा के रखना है रखना है के नहीं रखना है रखना है के नहीं रखना है गुजरात की जिस पीडी ने करफ्यू तक नहीं देखा बीस पचीज साल के नो जवानों ने करफ्यू नहीं देखा है जिन नव जमानों ने कर्फिय तक नहीं देखा है मुझे उनको भी बम धमाकों से बचाना है और ये काम कौन कर सकता है भाईयों ये काम कौन कर सकता है ये काम कौन कर सकता है ये काम कौन कर सकता है सरकार ही कर सकती है